आज से हम international economics की नई यूनिट शुरू कर रहे हैं और ये यूनिट होगी पूरी तरह से ट्रेड पॉलिसीज़ के बारे में। और आज जो हम कवर करने वाले हैं वो है टैरिफ्स, जो कि एक तरीके का ट्रेड रिस्ट्रिक्शन है। तो जब एक नेशन दूसरे नेशन के साथ ट्रेड करना चाहता है तो उस केस में बड़े सारे रिस्ट्रिक्शंस होते हैं और साथ में बड़े सारे रेगुलेशंस होते हैं जो फॉलो करने पड़ते हैं। तो इन पूरी चीज़ों को मिला जुला के हम कहते हैं ये ट्रेड पॉलिसीज़ हैं या कमर्शियल पॉलिसीज़ हैं, इसको ये कहा जाएगा। अब tariff क्या होता है? तो tariff का मतलब होता है जब सामान जो दो नेशंस के बीच में ट्रेड होना है, तो जब सामान किसी नेशन की बाउंड्री को क्रॉस करे तो जो टैक्सेस पे करने पड़ेंगे उसको tariff कहा जाएगा। तो ये दो तरह का हो सकता है, इंपोर्ट पे भी हो सकता है, एक्सपोर्ट पे भी हो सकता है। दोनों केसेस में सामान नेशनल बाउंड्री को क्रॉस करेगा, एक नेशन की बाउंड्री को क्रॉस करेगा। अब इसके अगर हम टाइप्स देखें तो हमारा पहला टाइप है Ad valorem टैक्स या Ad valorem Tariff. अब ये कैसा tariff है? तो इसका मतलब होता है कि जो सामान एक नेशन से दूसरे नेशन में जा रहा है, कोई सामान है एक नेशन से दूसरे नेशन में जा रहा है, तो उस सामान की जो वैल्यू है, उस वैल्यू पे लगने वाला जो tariff है, टैक्स है, उसको हम इस कैटेगरी में डालेंगे। जैसे अगर हम एक एग्जाम्पल माने तो मान लो कि क्या हो रहा है, बाइसिकल्स को ट्रेड किया जा रहा है। तो हमारे पास में दो तरीके की बाइसिकल्स हैं, एक बाइसिकल है जो हंड्रेड डॉलर्स की है और दूसरी बाइसिकल है जो टू हंड्रेड डॉलर्स की है। इस दो तरीके की बाइसिकल को हमारे देश में इंपोर्ट किया जाना है और Ad valorem Tariff जो है वो टेन परसेंट का है। तो इस केस में क्या होगा कि अगर हंड्रेड डॉलर वाली बाइसिकल हमारे नेशन के अंदर आएगी तो टेन डॉलर्स का उस पर टैक्स लगेगा। उसी तरह से जब टू हंड्रेड डॉलर्स वाली बाइसिकल हमारे पास में आएगी, हमारे नेशन के अंदर आएगी, तो ट्वेंटी डॉलर्स का टैक्स लगेगा। तो ये वाला केस हम क्या देख रहे हैं, वैल्यू पे लग रहा है, जो भी कमोडिटी नेशन के अंदर एंटर करी है उसके वैल्यू पे लग रहा है, तो ये Ad valorem के अंदर कवर होगा। दूसरा टैक्स है हमारा जिसे हम कहते हैं Specific टैक्स, Specific Tariff है। इसमें क्या होता है, इसमें वैल्यू पे नहीं लगता है, वैल्यू सामान की चाहे जो भी हो उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है। यहाँ पे लगेगा पर यूनिट ऑफ कमोडिटी पे, यानी कितने यूनिट्स कमोडिटी की एंटर कर गई। तो अगर हमारे नेशन में हम बात कर रहे थे वो दो साइकिल, तो एक साइकिल हंड्रेड डॉलर्स वाली थी और दूसरी हमारे पास में टू हंड्रेड डॉलर्स वाली थी। तो जब ये दो साइकिल हमारे नेशन में आएगी तो पहले हम कितना टैक्स दे रहे थे, हंड्रेड वाली पे टेन और टू हंड्रेड वाली पे ट्वेंटी, क्योंकि टेन परसेंट का Ad valorem Tariff था। पर क्योंकि अब वैल्यू पे तो लग नहीं रहा, तो इस केस में कैसे होगा, बोला जाएगा टेन डॉलर्स आपको देने हैं चाहे किसी भी तरह का मंगवा लो। तो यहाँ पे हमें किस तरीके की चीज़ आ रही है, उसकी वैल्यू क्या है, इससे कोई मतलब नहीं है, कितनी आ रही है इससे मतलब है। तो इस केस में बोला जाएगा टेन डॉलर्स आपको देने हैं, चाहे बाइसिकल कितनी है उस हिसाब से लिया जाएगा। तो जो हंड्रेड डॉलर्स वाली साइकिल देश में आएगी, नेशन के अंदर इंपोर्ट की जाएगी, उस पर भी टेन डॉलर्स जाएगा, और जो टू हंड्रेड डॉलर्स वाली थी उस पर भी टेन डॉलर्स जाएगा। तो Specific Tariff जो होता है ये क्वांटिटी पे लगेगा, यूनिट्स पे लगेगा, बजाय कि वैल्यू पे लगने की। अब तीसरा तरीका, तीसरे तरीके का जो tariff है दैट इज Compound Tariff. तो ये नाम से ही क्लियर है, कंपाउंड का मतलब क्या होता है, कॉम्बिनेशन, मिलके जो बने। तो ये कॉम्बिनेशन है ऑफ दोनों tariff जो हमने अभी डिस्कस किए, तो that is Ad valorem Tariff and Specific Tariff, इन दोनों का कॉम्बिनेशन है। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ऐसा बोला जाएगा कि अगर कोई सामान नेशन के अंदर आ रहा है तो इस पे इतना परसेंटेज Ad valorem और इतना परसेंटेज Specific Tariff लगेगा। तो इस तरह से कंपाउंड ये इसके अंदर होगा। तो अगर हंड्रेड डॉलर्स वाली बाइसिकल नेशन के अंदर आ रही है तो अगर टेन परसेंट Ad valorem लग रहा है और टेन परसेंट स्पेसिफिक लग रहा है, या परसेंटेज कम ज़्यादा कुछ भी हो सकता है, तो इस केस में टोटल हमें कितना tariff देना पड़ा, हमें टेन डॉलर्स Ad valorem वाला देना पड़ा और टेन ये वाला देना पड़ा। तो टोटल हमको हंड्रेड डॉलर्स की बाइसिकल को इम्पोर्ट कराने के लिए ट्वेंटी डॉलर्स का tariff देना पड़ा। यहाँ पे ये हुआ, तो ये कंपाउंड है। और दूसरा वापस से अगर हम टू हंड्रेड वाली की बात करें तो उस केस में क्या होगा, टेन परसेंट Ad valorem था जो कि वैल्यू पे लग रहा था, तो टू हंड्रेड वाला जो था उसमें ट्वेंटी डॉलर्स बन जाएगा, और स्पेसिफिक हम कह रहे हैं टेन डॉलर्स होगा चाहे किसी भी तरीके का सामान है। तो twenty Ad valorem and ten specific, तो टोटल हमको कितना देना पड़ा, थर्टी डॉलर्स। तो इस तरह से हमारा Compound Tariff बनेगा जो दोनों का कॉम्बिनेशन है। अब हमारे पास में है partial equilibrium analysis of a tariff. तो पार्शियल इक्विलिब्रियम एनालिसिस है, तो यहाँ पे हम देखेंगे डिमांड और सप्लाई के हिसाब से किस तरह से अफेक्ट होगा अगर tariff लगाया जाता है। तो इन दोनों कर्व्स की हेल्प से हम इसको समझेंगे। तो यहाँ पे हम देख सकेंगे ये हमारा सप्लाई कर्व, ये हमारा डिमांड कर्व है, ठीक है। अब जब tariff नहीं लगा था उस केस में क्या हो रहा था, उस केस में हम देख रहे थे अगर वन डॉलर का सामान है तो वन डॉलर के सामान के केस में सप्लाई तो टेन यूनिट्स हो रहा था उस सामान का, और डिमांड हो रही थी सेवेंटी। अब यूनिट्स आप कुछ भी अज्यूम कर लो, तो यहाँ पे टेन और यहाँ पे सेवेंटी।
सप्लाई टेन का है, डिमांड सेवेंटी है, तो ये बचा हुआ कहाँ से मिलेगा? ये बचा हुआ जो चीज़ है यानी सिक्सटी यूनिट्स, ये हम क्या करेंगे, दूसरे नेशन से इंपोर्ट कराएँगे। तो इस तरह से होगा, यानी डोमेस्टिकली प्रोड्यूस जो है वो टेन ही हो पा रहा है, जबकि नेशन में डिमांड सेवेंटी यूनिट्स की है। अब क्या हुआ, जब टैक्स लगा दिया गया तो टैक्स लगाने के केस में अब प्राइस कितना हो गया, टैक्स लगाने पे टू डॉलर्स का हो गया, तो ये आफ्टर टैक्स प्राइस है। इस केस में क्या होगा, हम देखेंगे नेशन के अंदर सप्लाई होने लगी ट्वेंटी यूनिट्स की और नेशन के अंदर जो डिमांड है वो होने लगी फिफ्टी यूनिट्स, इतना हुआ। तो अब हम इंपोर्ट कितना करा रहे हैं, इस केस में हम ये जो बीच का स्पेस है fifty minus twenty which is thirty, thirty units का इंपोर्ट हम कराएँगे। इतना ये डायग्राम से हम समझ सकते हैं। अब tariff ने किस तरह से हमारे चीज़ों को अफेक्ट किया, क्या-क्या इसका इन्फ्लुएंस हम देख पाएँगे, तो वो हम बारी-बारी देख लेते हैं। टैक्स जब नहीं था तो सप्लाई टेन, टैक्स लगने पे सप्लाई ट्वेंटी, यानी टेन यूनिट्स का डोमेस्टिकली सप्लाई उस सामान का बढ़ गया, ठीक है। अब डिमांड की बात करें तो टैक्स जब नहीं लगा था डिमांड सेवेंटी थी, टैक्स लगने पे डिमांड हमारी फिफ्टी हो गई, डिमांड हमारी बेसिकली ट्वेंटी यूनिट्स कम हो गई। और इंपोर्ट हम पहले कितना कर रहे थे, सिक्सटी यूनिट्स का, अब इंपोर्ट कम होके थर्टी यूनिट्स ही रह गया। तो इस तरह से हम देखेंगे जो tariff है उसका कंजम्पशन इफेक्ट भी होता है, उसका प्रोडक्शन इफेक्ट भी होता है, उसका ट्रेड इफेक्ट साथ में रेवेन्यू इफेक्ट भी हमको देखने में आएगा। तो ये सारे इफेक्ट्स एक tariff के हो सकते हैं। तो प्रोडक्शन इफेक्ट पॉजिटिव आया, ज़्यादा प्रोडक्शन होने लगा। कंजम्पशन इफेक्ट हमारा नेगेटिव है, कंजम्पशन पहले के कंपैरिजन में कम हो गया, इंपोर्ट हमारा कम हो गया पहले के कंपैरिजन में। और एक जो ट्रेड इफेक्ट की बात हम करते हैं तो ट्रेड इफेक्ट क्या होता है, ट्रेड इफेक्ट हमारा ये वाले स्पेसेस होंगे, यानी consumption effect plus production effect. तो consumption effect is ten and production effect is twenty, तो हमारा ट्रेड इफेक्ट क्या हो गया, थर्टी, थर्टी एक्स और थर्टी यूनिट्स ऑफ एक्स, इतना हुआ। अब लास्ट चीज जो हम कह रहे थे रेवेन्यू इफेक्ट, रेवेन्यू इफेक्ट का क्या मतलब होता है कि ट्रेड के थ्रू कितना कलेक्शन गवर्नमेंट कर पाया। तो हम देखेंगे ये थर्टी यूनिट्स का हम इंपोर्ट कर रहे हैं, थर्टी यूनिट्स का इंपोर्ट कर रहे हैं, और अगर हम माने per unit one dollar government collect कर रहा है, वो हमको दिख ही रहा है। जब टैक्स नहीं लगा था प्राइस वन था, टैक्स लगने पे प्राइस टू हो गया है, यानी वन डॉलर जो है वो लिया जा रहा है। तो थर्टी यूनिट्स इंपोर्ट की जा रही है और per unit one dollar collect किया जा रहा है, तो गवर्नमेंट का कलेक्शन थर्टी डॉलर्स इस केस में हो जाएगा।
तो ये हम इतना देख सकते हैं यहाँ से। अब हम देखने वाले हैं कि tariff का क्या इफेक्ट देखने में आता है कंज्यूमर और producer के surplus पे। तो कंज्यूमर surplus होता क्या है? कंज्यूमर surplus का मतलब होता है कि जैसे एज कंज्यूमर अगर हम, हमें किसी चीज़ की पहली यूनिट कंज्यूम करने को मिलेगी तो उसके लिए हम ज़्यादा पैसे देने को तैयार हो जाएंगे क्योंकि उससे हमें मिलने वाली यूटिलिटी ज़्यादा होगी। जब हम सेकेंड यूनिट कंज्यूम करेंगे तो क्योंकि यूटिलिटी कम है तो हम कम पे करने को तैयार होंगे, थर्ड यूनिट के लिए और कम पे करने को तैयार होंगे, इस तरह से चलता जाता है। बट एक्चुअली प्राइस तो इस तरह से नहीं होता है कि पहले यूनिट का प्राइस, अ, कितना है, ज़्यादा है, दूसरी का कम, ऐसा करके प्राइस के साथ तो नहीं होता है। तो इस वजह से एक कंज्यूमर किसी सर्टेन यूनिट को कंज्यूम करने के लिए जितने पैसे देने को तैयार है, जितने पैसे देने को विलिंग है और जितना उसको असल में देना पड़ता है, उसका जो डिफरेंस है उसे हम कंज्यूमर surplus कहते हैं। अब इसको अगर हम डायग्राम से देखें तो ये हमारा डिमांड कर्व है, ये डिमांड कर्व है। अब हो क्या रहा है कि मान लो अगर एक कंज्यूमर है और वो सेवेंटियथ यूनिट किसी चीज़ की कंज्यूम कर रहा है, यहाँ पे हम सेवेंटी यूनिट्स की बात नहीं कर रहे हैं, सेवेंटियथ यूनिट की बात कर रहे हैं। तो जब वो सेवेंटियथ यूनिट कंज्यूम करना चाहता है तो वहाँ पे वो एक डॉलर देने को, एक डॉलर उसके लिए देने को तैयार है, सेवेंटियथ यूनिट कंज्यूम करने के लिए एक डॉलर देने को तैयार है और मार्केट में प्राइस भी एक डॉलर का है। तो यहाँ पे कंज्यूमर surplus ज़ीरो हो गया। पर उसी कंज्यूमर की अगर हम बात करें, वो फिफ्टियथ यूनिट के लिए दो डॉलर देने को तैयार है, पर इस फिफ्टियथ यूनिट के लिए भी जो प्राइस होगा वो तो सिमिलर रहेगा, प्राइस तो अभी भी वन डॉलर रहेगा। तो इस तरह से फिफ्टियथ यूनिट के लिए जो हम देख रहे हैं कंज्यूमर surplus कितना हो गया, वन डॉलर का। ठीक है, उसी तरह से थर्टीएथ यूनिट के लिए क्या होगा, वो देने को तैयार है तीन डॉलर्स, बट एक्चुअली उसको देना पड़ता है वन डॉलर। तो ये डिफरेंस टू डॉलर्स का जो है वो उसका surplus हो जाएगा। ये इस तरह से सारी चीज़ें होती हैं। अब हुआ क्या है कि मान लो एक कंज्यूमर है, वो सेवेंटी यूनिट्स को कंज्यूम करना चाहता है, तो सेवेंटी यूनिट्स को कंज्यूम करने के लिए क्या होगा, वन डॉलर का प्राइस चल रहा है, सेवेंटी यूनिट्स कंज्यूम करना चाहता है, तो इतने पैसे उसको देने पड़ेंगे। टोटल है ना, इतना पैसा उसको देना पड़ेगा। ये जो बॉक्स दिख रहा है हमको ओ, ओ ए बी डब्ल्यू, इतना उसको देना पड़ेगा। पर एक्चुअली सेवेंटी यूनिट्स को कंज्यूम करने के लिए वो देने को तैयार कितना है, वो देने को तैयार है O W B R, ये पूरा जो एरिया हमको कवर होता हुआ दिख रहा है, ये इतना देने को तैयार है। अब इतना देने को तैयार है पर दे रहा है सिर्फ इतना, ठीक है, ये पूरी चीज देने को वो तैयार है, बट वो एक्चुअली दे रहा है ये जो येलो वाला पोर्शन मैंने कवर किया इतना। तो उसका surplus कितना हो गया, उसका surplus हो गया ए बी आर, इतना उसका surplus हो गया। पर जब टैक्स लग गया, tariff लग गया, तो उस केस में प्राइस बढ़ गया, प्राइस वन डॉलर से बढ़ के टू डॉलर्स हो गया। तो जब टू डॉलर्स प्राइस हो गया, इस केस में क्या होगा, इस केस में जो हमारा कंज्यूमर है उसका surplus भी रिड्यूस हो जाएगा। तो जहाँ उसका surplus पहले हमको इतना दिख रहा था ए बी आर, ये वाला ट्राइंगल, इतना बड़ा ट्राइंगल, अब वो रिड्यूस होके कितना रह गया, वो रिड्यूस होके रह गया जी एच आर, इतना रह गया। यानी इतने कंज्यूमर surplus का, ये जो हमको एरिया दिख रहा है, इतने कंज्यूमर surplus का उसको नुकसान हो गया, कंज्यूमर surplus इतना रिड्यूस हो गया tariff के लगने से। तो इससे हमने ये समझा। अब क्या होगा, producer surplus पे क्या असर देखने में आता है, तो हम देखेंगे वन डॉलर पे टेन यूनिट्स का सप्लाई करने को तैयार था प्रोड्यूसर, जब प्राइस बढ़ गया बिकॉज ऑफ tariff टैक्सेस, तो उस केस में क्या हो रहा है, प्राइस टू डॉलर्स हो गया, ठीक है, हंड्रेड परसेंट का tariff लगा और प्राइस टू डॉलर्स हो गया। तो इस केस में ये जो हमको सेक्शन दिख रहा है ए सी जे एन जी, ये वाला जो एरिया है ये रेंट को शो करेगा, या हम बोले कंज्यूमर surplus को शो करेगा, सॉरी producer surplus को शो करेगा। तो इतना प्रोड्यूसर को, ठीक है, प्रोड्यूसर का surplus बढ़ गया बिकॉज ऑफ tariff. और ये जो हमको एरिया दिख रहा है which is V U J C, ये वाला जो एरिया है, ये एरिया शो कर रहा है कि जब आउटपुट बढ़ाया गया ऑफ एक्स कमोडिटी। अच्छा एक चीज़ है, ये सारी चीज़ें जो हम देख रहे हैं नेशन टू के पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं, ये हमें ध्यान रखना चाहिए। ये सब चीज़ें हम नेशन टू के पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं। और नेशन टू जो था वो कैसा नेशन था, जो कमोडिटी वाई को ज़्यादा प्रोड्यूस करता था, विच इज़ कैपिटल इंटेंसिव। तो इन सब चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान रखना। तो यहाँ पे क्या हुआ, जब ये नेशन प्राइस बढ़ने की वजह से tariff बढ़ा, प्राइस बढ़ा, उसकी वजह से सप्लाई पहले टेन यूनिट्स कर रहा था, अब ट्वेंटी यूनिट्स कर रहा है, तो इतना तो उसका surplus बढ़ गया। अब ये जो सेक्शन है, ये जो एरिया हमको दिख रहा है, ये कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो उसका बढ़ा है उसको शो कर रहा है, ठीक है। तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, क्योंकि उसने क्वांटिटीज बढ़ा दी है ऑफ कमोडिटी एक्स, तो उसकी वजह से जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ा है ये वाला एरिया उसको शो कर रहा है। और हमने जो ऊपर देखा which is A C J G, ये वाला उसका producer surplus शो कर रहा है, जो कि इंक्रीज हो गया है, इतना इंक्रीज हो गया है।
अब कॉस्ट और बेनिफिट्स क्या होंगे किसी tariff के, तो वो हम देख रहे हैं। तो हमारा जो नेशन टू है हमने देखा उसमें tariff लगाया गया था कमोडिटी एक्स के लिए, उसके क्या रिजल्ट्स हमको देखने में आए। ये डायग्राम हम इससे पहले ही देख चुके हैं तो बहुत डिटेल में नहीं जाएँगे। अब इसमें कौन सा सेक्शन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है उसको हम देख लेते हैं। तो हमने देखा था जब नहीं लगाया गया था टैक्स तो उस केस में प्राइस कितना था, वन डॉलर था ऑफ कमोडिटी एक्स, और लगाने के बाद टू डॉलर्स हो गया था। फिर हमने देखा कंज्यूमर का जो surplus था वो पहले के कंपैरिजन में रिड्यूस हो गया। पहले कंज्यूमर surplus हमारा ये रीजन था which is A B and R, ये ए बी आर कंज्यूमर का surplus था, वो रिड्यूस होके रह गया कितना, जी एच आर इतना रह गया, यानी इतना रिडक्शन देखने में आया। ये जो हमको दिख रहा है, क्या दिख रहा है, ये ए बी एच जी, ये जो रीजन है इतना कंज्यूमर का surplus रिड्यूस हो गया। अब इसको हम स्प्लिट किस तरह से कर रहे हैं इसको हम समझते हैं। इसमें ये जो हमको दिख रहा है ए इज फिफ्टीन डॉलर्स, यानी ये वाला स्पेस ए सी जे जी, ये जो हमको एरिया दिख रहा है ये शो कर रहा है जो हिस्सा प्रोड्यूसर्स में, डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स हैं उनको रीडिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया उनके अंदर, और ये producer surplus को शो कर रहा है। ठीक है, फिर हमने देखा था ये वाला जो एरिया है C which is thirty dollars, यानी M N H J thirty dollars वाला जो है, क्योंकि थर्टी यूनिट्स इंपोर्ट किया जा रहा था सामान का और पर यूनिट पे वन डॉलर प्राइस बढ़ गया है, तो थर्टी डॉलर्स जो हमारा बन रहा था ये कलेक्शन गवर्नमेंट की तरफ हो गया, गवर्नमेंट को इतना पैसा मिल गया tariff की वजह से। तो ये वो वाला सेक्शन शो कर रहा है क्योंकि अब हम इंपोर्ट कर रहे हैं आफ्टर tariff थर्टी यूनिट्स। ठीक है, इसको हम पिछले डायग्राम में हमने कवर कर रखा है, नहीं समझ आए तो एक बार देख लेना। इसके बाद में अब ये दो जो दिख रहे हैं हमको, बी वाला region which is C M J और दूसरा है एच एन बी। तो ये बी और डी वाला जो एरिया है, B is five dollars and D is ten dollars, ये शो कर रहा है प्रोटेक्शन कॉस्ट या इसको हम डेड वेट लॉस कहते हैं, इसको शो कर रहा है। तो इस तरह से कंज्यूमर surplus का जो रिडक्शन है वो इस तरह से हमको दिखेगा। एक हिस्सा गवर्नमेंट ने कलेक्ट कर लिया, दूसरा हिस्सा हमने देखा प्रोड्यूसर्स के बीच में चला गया एज producer surplus, और दो region B and D is हमारा प्रोटेक्शन कॉस्ट या इसको डेड वेट लॉस कहा जाएगा। अब ये डेड वेट लॉस क्यों है, इसके पीछे क्या रीजन है? तो ये अराइज इस वजह से हुआ है क्योंकि याद रखना हम नेशन टू की बात कर रहे हैं और नेशन टू क्या करता था, वो कमोडिटी वाई के प्रोडक्शन में ज़्यादा इन्वॉल्व था, प्रोडक्शन वाई का ज़्यादा करता था, उसको एक्सपोर्ट करता था, यानी उसके लिए वो ज़्यादा एफिशिएंट है वाई के प्रोडक्शन में as compare to X. Capital intensive commodity को वो ज़्यादा अच्छा प्रोड्यूस कर पा रहा है, पर क्योंकि अब वो अपने रिसोर्सेज को शिफ्ट कर रहा है from Y to X, good Y to X. तो इस वजह से ये हमको देखने में आ रहा है। ज़्यादा एफिशिएंट जिस चीज़ का प्रोडक्शन कर सकता है वहाँ से रिसोर्सेज को शिफ्ट करके एक्स का प्रोडक्शन वो बढ़ा रहा है। तो इस वजह से ये जो हमको ट्राइंगल दिख रहे हैं ये प्रोटेक्शन कॉस्ट या डेड वेट लॉस कहा जाएगा। और इसकी वजह से फिर क्या होगा, जो प्राइस है एक्स कमोडिटी का इन रिलेशन टू वाई वो बढ़ जाएगा और जो कंजम्पशन पैटर्न है नेशन टू का वो भी थोड़ा डिस्टॉर्ट हो जाएगा। तो ये हमको दिखता है यहाँ पे। तो यहाँ पे ओवरऑल इम्पैक्ट क्या देखने में आया, कंज्यूमर का surplus रिड्यूस हो गया, उस रिड्यूस surplus का एक हिस्सा डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया प्रोड्यूसर्स को, जो producer surplus के तौर पे उनको मिल गया। जो ज़्यादा एफिशिएंट प्रोडक्शन जिसका वो नेशन कर पा रहा था वहाँ से रिसोर्सेज को शिफ्ट करके एक्स का प्रोडक्शन किया जा रहा है वाई की बजाय। तो इस वजह से हम देखेंगे कुछ इनएफिशिएंसीज आ जाएंगी और डेड वेट लॉस या प्रोटेक्शन कॉस्ट उसी को हम कहेंगे। तो ये बी एन डी हमारा प्रोटेक्शन कॉस्ट शो कर रहा है। अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट चीज़ पे। अब हम देखने वाले हैं कि एक नेशन जो होता है उसमें जो tariff स्ट्रक्चर है वो किस तरह से होगा, वहाँ पे रेट ऑफ इफेक्टिव प्रोटेक्शन किस तरह से कैलकुलेट किया जा सकता है, इन सब चीज़ों को। तो जो गवर्नमेंट होता है वो कोशिश करता है, कोई भी एक नेशन कोशिश करेगा कि उस देश में जो सामान दूसरे देश से आ रहा है और वो रॉ मटेरियल है, रॉ मटेरियल को अक्सर ड्यूटी फ्री रखा जाता है या कम से कम tariff उस पर लगाया जाता है, जबकि जो फिनिश्ड गुड कंट्री के अंदर आएगा उस पर टैक्सेशन होता है। तो अब क्या होगा, ये क्यों किया जाता है, इसके करने के पीछे रीज़न होता है कि हमारे नेशन के अंदर जो लोग प्रोडक्शन प्रोसेस में इन्वॉल्व हैं उनको एनकरेज करने के लिए कि हम फाइनल कमोडिटी दूसरे नेशन की ज़्यादा इस्तेमाल ना करें, अपने देश में प्रोसेसिंग करें। तो जो इम्पोर्ट हुआ उन चीज़ों का जो रॉ मटेरियल थे उस पर टैक्सेशन बिल्कुल नहीं लगाया या तो बहुत ही कम लगाया, जबकि फिनिश्ड गुड अगर दूसरे कंट्री से इंपोर्ट किया जाता है तो उस पर टैक्सेशन ज़्यादा होता है। अब कितना प्रोटेक्शन एक्चुअली दिया गया हमारे देश में जो हो रहा है प्रोड्यूसर्स, उसको, उसको कितना प्रोटेक्शन दिया गया फॉरेन गुड्स से, तो उसको कैलकुलेट हम कैसे कर सकते हैं, उसको कैलकुलेट करने के लिए हमारा ये फॉर्मूला जो हमको दिख रहा है ये है। अब ये निकाला ही क्यों जाए, तो ऐसा होता है कि ये रेट जो है, जिस तरह से हम बोलते हैं कि नॉमिनल टैक्स लगाया गया, कितना टैक्स लगाया गया बेसिकली, तो नॉमिनल tariff रेट जो है इसका नॉलेज एक कंज्यूमर चाहेगा उसको हो, ताकि उसको ये पता रहे कि प्राइस में जो चेंज आया है उस चेंज में कितना हिस्सा tariff की वजह से हुआ है। प्राइस अगर पहले से ज़्यादा बढ़ गए हैं तो वो बढ़ना जो है प्राइस का, वो कितना ज़्यादा बढ़ना tariff की वजह से है। तो इसलिए एक कंज्यूमर जो है वो नॉमिनल tariff रेट को जानने में इंटरेस्टेड होगा। उसी तरह से एक जो producer है वो जानना चाहेगा इफेक्टिव प्रोटेक्शन का जो रेट है उसको। इसके पीछे रीज़न है कि एक producer ये जानना चाहेगा जो फॉरेन गुड्स कंट्री के अंदर आ रहे हैं फिनिश्ड गुड, उससे कितना प्रोटेक्शन उसको प्रोवाइड किया जा रहा है। ठीक है, अब ये कैलकुलेट कैसे करें, तो कैलकुलेट करने का तरीका हमारा इस फॉर्मूले के थ्रू कैलकुलेट किया जा सकता है। तो इस जी से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं रेट ऑफ इफेक्टिव प्रोटेक्शन। जितना ज़्यादा होगा इसका मतलब उतना ज़्यादा अपने देश में प्रोसेसिंग को एनकरेज करने की कोशिश की जा रही है और उतना ज़्यादा ज़्यादा प्रोड्यूसर्स को प्रोटेक्ट किया जा रहा है फाइनल गुड्स के कंपटीशन से, दूसरे देश के फाइनल गुड्स के कंपटीशन से। अब यहाँ पे ये सब चीज़ें क्या हैं देख लेते हैं। ये हमारा जो टी है ये नॉमिनल टैक्स रेट है जो कंज्यूमर्स पे लगाया जाएगा, कंज्यूमर्स पे करेंगे फाइनल कमोडिटीज़ पे। ठीक है, इसके बाद में ये जो हमको दिख रहा है ए, तो ये शो कर रहा है कि जो सामान, जो रॉ मटेरियल मंगवाया गया था दूसरे नेशन से, उसके इंपोर्ट और अपॉन में रखेंगे हम जो फाइनल कमोडिटी है उसका क्या प्राइस है। तो उन दोनों प्राइस का रेशो यहाँ पे हम देखेंगे, वो ए से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ठीक है, इसके बाद में इसके बाद में ये जो हमको टी दिख रहा है ये हमको शो कर रहा है नॉमिनल tariff रेट जो हमारा इनपुट्स पे लगाया गया, जो रॉ मटेरियल दूसरे नेशन से मंगवाया गया उस पर अगर कोई टैक्स है, जनरली नहीं होता है बट अगर कोई टैक्स है तो वो कितना है, तो वो नॉमिनल टैक्स रेट यहाँ पे शो किया जा रहा है। तो इस तरह से ये फॉर्मूला है। तो दिस ए इज़ अगेन वही सेम थिंग कि इनपुट का क्या प्राइस है जो दूसरे नेशन से मंगवाया गया, अपॉन में जो फाइनल गुड बन के रेडी हुआ उसका क्या प्राइस है, उन दोनों का रेशो। तो इस तरह से होगा। अब एक एग्जाम्पल फटाफट अगर हम लें कि अगर जो हमारा tariff है, जो नॉमिनल tariff रेट है कंज्यूमर्स पे जो लगाया गया है, अगर वो टेन परसेंट है तो हम इसे कैलकुलेट कैसे करेंगे? टेन परसेंट को ज़ीरो पॉइंट वन से शो किया जाएगा, तो यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट वन डाल देंगे टी की जगह पे। इसके बाद में हमने देखा जो हमारा रेशो है इनपुट और फाइनल गुड्स का, इनपुट जो लाए उसका क्या प्राइस है और फाइनल गुड का क्या प्राइस है, उसका रेशो। तो मान लो एटी डॉलर्स का सामान हमने मंगवाया एज इनपुट और हंड्रेड डॉलर्स का हमारा फाइनल गुड रेडी हुआ, तो eighty upon hundred which is zero point eight.
तो हमने यहाँ पे कितना रखा था? 0.1 माइनस 0.8 इंटू ये वाला इनपुट पे तो हम कुछ भी टैक्स नहीं लगा रहे, ज़ीरो। तो ये पूरी चीज़ तो ज़ीरो हो गई। यहाँ पे कितना बचा? यहाँ पे 0.1 बच गया। 0.1, now this is 1 minus and again this is 0.8। तो इसको जब पूरा सॉल्व करेंगे तो हमको मिलेगा 0.3 या इसको हम बोल सकते हैं 30%। तो यानी इतना प्रोटेक्शन उसको मिल रहा है, जो हमारे प्रोड्यूसर्स हैं उनको 30% का प्रोटेक्शन इस वाले case में मिल रहा है। वैल्यूज अलग होंगी तो अलग आंसर आएगा, ऐसा करके। तो नॉमिनल tariff रेट्स के थ्रू हमने जो ये कैलकुलेट किया the rate of effective protection, कई बार ऐसा पॉसिबल है कि इससे रिजल्ट्स बिल्कुल करेक्ट ना आए। डिपेंड करता है बेसिकली कि जो नेशंस हैं उनका टैक्स स्ट्रक्चर किस तरीके का है। जैसे कि कुछ नेशंस ऐसे होते हैं जो इम्पोर्ट पे टैक्स नहीं लगाते हैं, ऑफ इनपुट्स उन पे नहीं लगा रहे हैं, ज़ीरो ही मान लो, मान लिया उसको या बहुत ही कम रखा, जबकि ऐसा कर सकते हैं कि वो प्रोसेसिंग पे टैक्स लगा रहे हों, तो ऐसे case में जो फाइनल गुड बन के आएगा उसका प्राइस कुछ होगा और हम बोलेंगे इनपुट का प्राइस इतना था, तो वो गलत रिजल्ट्स भी देगा। तो हर case में इसको बिल्कुल हम ब्लाइंडली फॉलो कर सकें इस फॉर्मूला को, तो ये पॉसिबल नहीं है। पर फिर भी अगर हम कंपेयर करें नॉमिनल tariff रेट से effective rate of effective protection को, तो ज़्यादातर लोग इसको ही सुपीरियर कंसिडर करते हैं। अब हम देखेंगे जनरल इक्विलिब्रियम एनालिसिस। अभी हमने पार्शियल देखा था जो हमने डिमांड और सप्लाई के थ्रू देखा था। अब हम जनरल इक्विलिब्रियम एनालिसिस देखेंगे ऑफ tariff एक स्मॉल कंट्री के case में किस तरह से होगा। तो स्मॉल कंट्री के case में tariff किस तरह से अफेक्ट करेगा वो हम देखते हैं। तो अगर कोई नेशन है और वहाँ पे हमने बोला कमोडिटी एक्स पे tariff लगाया गया था, तो जब ये tariff लगाया जाता है तो ये पे कौन कर रहा है? ये पे हमारे नेशन के ही लोग कर रहे हैं। तो ऐसा होता है tariff की वजह से जो प्राइस इंक्रीज होता है वो पूरा का पूरा फुल इंक्रीज प्राइस जो है वो पे करना पड़ता है कंज्यूमर को, इंडिविजुअल कंज्यूमर को, और प्रोड्यूसर के लिए भी उसी तरह का प्राइस हो जाता है। But country as a whole price में कोई फर्क नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? इसके पीछे रीज़न ये है कि जब कोई सामान दूसरे नेशन से हमारे नेशन में आया और उस पर इम्पोर्ट ड्यूटी वगैरह लगाया गया, तो ऐसे case में होगा क्या, जो इम्पोर्ट ड्यूटी लगाया गया वो वापस तो गवर्नमेंट के पास ही आ रहा है, तो वो पैसा गया कहीं भी और नहीं है। इस वजह से जो प्राइस है इंडिविजुअल कंज्यूमर और इंडिविजुअल प्रोड्यूसर के लिए डेफिनेटली बदल जाता है आफ्टर tariff, पर नेशन एज अ होल के लिए प्राइस अभी भी वही रह सकता है। उसी तरह से जो दूसरे नेशन के लोग हैं जिनसे ट्रेड करेगा हमारा वाला नेशन, उनके लिए जो प्राइस होगा वो भी पुराने वाला ही रहेगा बिफोर tariff. तो इस तरह से चीज़ें होती हैं। अब इसको हम समझते हैं यहाँ पे।
तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हम देखेंगे कि जो नेशन है, जो स्मॉल नेशन की हम स्मॉल कंट्री केस की बात कर रहे हैं, तो जो हमारा नेशन है, नेशन टू, तो जो हमारा नेशन है वहाँ पे प्राइस हम देख रहे हैं even after tariff that is going to remain P W, P W is equal to one, ठीक है। तो उस टाइम पे क्या हो रहा था, प्रोडक्शन किया जा रहा था एट पॉइंट बी, बी पे प्रोडक्शन हो रहा था, 40 यूनिट्स ऑफ एक्स को प्रोड्यूस किया जा रहा था, 120 यूनिट्स ऑफ वाई को प्रोड्यूस किया जा रहा था, और उस केस में 60 यूनिट्स वाई को दे दिया जा रहा था और बदले में 60 यूनिट्स ऑफ एक्स को इंपोर्ट कर लिया जा रहा था। इस तरह से सब कुछ चल रहा था। तो हमारा कंजम्पशन इस पॉइंट पे हो रहा था, पॉइंट ई पे हो रहा था, जो हमारा इंडिफरेंस कर्व थ्री पे है, ठीक है। पर जब tariff लगाया गया हंड्रेड परसेंट tariff, तो प्राइस डबल हो गए। तो हमारा जो रिलेटिव प्राइस है पी एफ, ये हमारा टू दिख रहा है हमको, तो ये नेशन के अंदर हो गया कंज्यूमर्स और प्रोड्यूसर्स के लिए, पर बाहर अभी भी प्राइस हमारा उतना ही रहेगा जितना पहले था। अब इस केस में क्या हुआ, प्रोडक्शन हमारा एफ पॉइंट पे हो रहा है, एफ पॉइंट पे प्रोडक्शन हो रहा है जहाँ पे 65 यूनिट्स ऑफ एक्स को प्रोड्यूस किया जा रहा है और 85 यूनिट्स ऑफ वाई को प्रोड्यूस किया जा रहा है। अब जो ये हुआ है वहां पे हम देखेंगे कि जो थर्टी फाइव, थर्टी यूनिट्स है, थर्टी यूनिट्स वाई की दूसरे नेशन को एक्सपोर्ट कर दी गई हैं और बदले में थर्टी यूनिट्स एक्स की रिसीव की गई हैं। यहाँ पे ये हुआ। अब ये जो थर्टी यूनिट्स रिसीव की गई हैं उसमें से फिफ्टीन यानी आधा वो तो गवर्नमेंट ने टैक्स के फॉर्म में ले लिया, खुद से रख लिया, यानी थर्टी एक्स जो है उसमें से हाफ विच इज फिफ्टीन एक्स वो गवर्नमेंट ने अपने पास में रख लिया है। तो उस तरह से अगर होता तो यहाँ पे इंडिफरेंस कर्व बनना चाहिए था, पर ऐसा नहीं है। इसके पीछे रीज़न ये है कि जो गवर्नमेंट है इस नेशन में, वो जो tariff के रूप में पैसा कलेक्ट किया गया है उसको नेशन पे ही वापस से खर्चा कर रही है, कंज्यूमर्स को ही वापस से डिस्ट्रीब्यूट कर रही है। और, अ, तो वापस से अब हम इस, इस वाले इंडिफरेंस कर्व पे हैं which is indifference curve two dash, तो इस पे है और इस एच पॉइंट पे कंजम्पशन के हिसाब से हम हैं आफ्टर tariff. अब हम देखेंगे ये जो है, ये जो सेकंड है वो नीचे है थर्ड वाले से, थर्ड इंडिफरेंस कर्व से, यानी फ्री ट्रेड के केस में कंजम्पशन बेटर था, वेलफेयर बेटर था नेशन का, बजाय कि tariff के बाद। Tariff के बाद वेलफेयर रिड्यूस हो गया है। अब ऐसा क्यों हुआ है? ऐसा होने के पीछे रीजन ये है कि ये नेशन ज़्यादा एफिशिएंट था वाई कमोडिटी के प्रोडक्शन में, वहाँ पे अपने रिसोर्सेज ज़्यादा लगा रहा था, एक्स का प्रोडक्शन कम कर रहा था। पर क्योंकि जब tariff लगाया गया तो उस केस में प्रोड्यूसर्स जो हैं, हमने देखा था पहले वाले डायग्राम में कि जो प्रोड्यूसर्स हैं वो क्या कर रहे हैं, tariff लगने के बाद ज़्यादा सप्लाई कर रहे हैं, उस कमोडिटी की जिस पे tariff लगाया गया। तो एक्स कमोडिटी पे tariff लगाया गया है तो एक्स कमोडिटी का प्रोडक्शन बढ़ा दिया गया है। तो हम देख रहे हैं पहले एक्स फोर्टी हो रहा था और आफ्टर tariff सिक्सटी फाइव हो रहा है। तो ज़्यादा एफिशिएंट जो हमारा कमोडिटी था, कमोडिटी वाई जिसके प्रोडक्शन में नेशन ज़्यादा एफिशिएंट था, वहाँ से रिसोर्सेज निकाल के लेस एफिशिएंट जो कमोडिटी हमारे लिए है, जिसके प्रोडक्शन में हम लेस एफिशिएंट है, विच इज़ कमोडिटी एक्स, वहाँ पे रिसोर्सेज को डाल दिया गया है। इस वजह से ये हमको वेलफेयर में रिडक्शन देखने में आ रहा है आफ्टर tariff. और अगर मान लो अभी तो हमने hundred percent ad valorem tax की बात करी है, अगर ये टैक्स थ्री हंड्रेड परसेंट हो जाए और हम माने हम इस ए पॉइंट पे आ गए हैं, तो ये ए पॉइंट ऑटार्की को ही शो कर रहा है। यहाँ हम दूसरे नेशन से ट्रेड ही नहीं करना चाहेंगे क्योंकि हम हम ज़्यादा एफिशिएंट थे वाई के प्रोडक्शन में और वहाँ से रिसोर्सेज निकाल के ऑलमोस्ट बहुत सारा बहुत सारा रिसोर्स निकाल के एक्स के प्रोडक्शन में लगा रहे हैं। तो हम इस स्टेज में पहुँच जाएँगे जहाँ पे हम ऑटार्की वाले सिचुएशन में होंगे और इसको हम प्रोहिबिटिव tariff कहेंगे। ये जो रेट होगा, जो भी tariff का रेट, इंपोर्ट tariff का रेट होगा, उसको हम प्रोहिबिटिव tariff कहेंगे। Minimum ad valorem rate of tariff होगा जिसपे कोई नेशन ट्रेड नहीं करना चाहेगा। अब हम देख रहे हैं द Stolper Samuelson theorem. तो इस थ्योरम में ये बोला गया कि अगर रिलेटिव प्राइस किसी कमोडिटी का बढ़ जाए, क्योंकि tariff लगाया गया, तो tariff लगाए जाने की वजह से अगर किसी कमोडिटी का रिलेटिव प्राइस बढ़ जाए तो उस कमोडिटी के प्रोडक्शन के लिए जो फैक्टर इंटेंसिवली यूज हुआ था उस फैक्टर का रिटर्न भी बढ़ जाएगा। यानी बेसिकली एक नेशन के अंदर जो फैक्टर स्केर्स है, कम है, तो आफ्टर इम्पोजिशन ऑफ tariff उस फैक्टर का जो प्राइस होगा वो बढ़ जाएगा। जैसे अभी हमने एक केस देखा था, नेशन टू की बात कर रहे हैं, तो नेशन टू अगर स्मॉल कंट्री केस है तो हमने ये देखा कि जो नेशन टू है वहाँ वो कैपिटल इंटेंसिव कमोडिटी वाई के प्रोडक्शन में एफिशिएंट है क्योंकि वहाँ पे कैपिटल ज़्यादा अवेलेबल है, उस नेशन में कैपिटल ज़्यादा अवेलेबल है। और एक्स कमोडिटी जो कि लेबर इंटेंसिव है उस कमोडिटी के प्रोडक्शन में उतना एफिशिएंट नहीं है। तो हमारा ये वाला नेशन जो है वो क्या करता है, वो वाई कमोडिटी का प्रोडक्शन ज़्यादा करके वाई कमोडिटी को एक्सपोर्ट करता है और बदले में एक्स कमोडिटी को ज़्यादा इंपोर्ट करता है। इस तरह से चीज़ें चलती हैं। फिर ऐसा हुआ कि जो एक्स कमोडिटी है उस पे tariff लगाया गया, Ad valorem tax लगाया गया एक्स कमोडिटी पे जो कि लेबर इंटेंसिव होता है, और ये नेशन जो है ये कैपिटल अबंडेंट है। अब ये नेशन कैपिटल अबंडेंट है, इसका मतलब लेबर यहाँ पे स्केर्स है, तो इस केस में जो tariff लगाया गया एक्स कमोडिटी पे, उस वजह से जो कि लेबर इंटेंसिव है, उस वजह से उस नेशन के अंदर जो लेबर है उसका प्राइस बढ़ जाएगा, लेबर का रिलेटिव प्राइस बढ़ जाएगा। तो हुआ क्या इस केस में, हमने ये देखा था कि tariff लगाए जाने के बाद तो ये नेशन क्या कर रहा था, ये एक्स कमोडिटी का प्रोडक्शन tariff लगाए जाने के बाद बढ़ा रहा था और वाई का प्रोडक्शन कम कर रहा था। ऐसा करने के लिए इसे क्या करना पड़ा होगा, इसको वाई कमोडिटी में से जो रिसोर्सेज हैं उसको हटा के एक्स कमोडिटी के प्रोडक्शन में लगाने पड़े होंगे। इस तरह से चीज़ें चली होंगी। पर एक्स कमोडिटी लेबर इंटेंसिव है जिसमें लेबर ज़्यादा रिक्वायर्ड होगा और इस नेशन के पास में लेबर उतना अवेलेबल नहीं है, तो इस वजह से लेबर का प्राइस बढ़ जाएगा। लेबर का इस्तेमाल तो किया जाएगा पर कैपिटल अबंडेंट है ये नेशन, तो ज़्यादा कैपिटल के साथ कम लेबर को कंबाइन करके प्रोडक्शन प्रोसेस को शुरू कर दिया जाएगा। इस तरह से प्रोडक्शन इस नेशन के अंदर पॉसिबल हो पाएगा। अब क्या होगा, इस वजह से हम बोलेंगे जो हमारा लेबर है उसका प्राइस बढ़ जाएगा, तो डब्ल्यू अपॉन आर जो है हमारा वो भी हमारा बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे ऐसा होगा, और जो रिलेटिव प्राइस है which is P X upon P Y वो भी नेशन का बढ़ जाएगा। इस तरह से जो लेबर है उसका जो फैक्टर पेमेंट है यानी वेजेस वो हमें बढ़ते हुए नजर आएंगे। तो ये सब कुछ होगा और फिर धीरे धीरे करके इस प्रोसेस में जो लेबर है वो एफिशिएंट हो जाएगा दो, दोनों सामान के प्रोडक्शन में, चाहे वो गुड एक्स हो या गुड वाई हो। इतना हुआ। अब हमने एक बात और देखी थी कि यहाँ पे हुआ क्या था स्मॉल कंट्री केस में, आफ्टर इम्पोजिंग tariff हमने देखा था जो सोशल वेलफेयर है वो रिड्यूस हो गया था, नेशन का जो वेलफेयर है वो रिड्यूस हो गया था। पहले वो इंडिफरेंस कर्व थ्री पे जा रहा था, इसको चेक करना, बाद में वो इंडिफरेंस कर्व टू पे आ गया था आफ्टर इम्पोजिंग tariff. तो नेशन एज अ होल जो है उसको tariff की वजह से नुकसान हो रहा है स्मॉल कंट्री केस में, बट जो हमारा लेबर है उसको यहाँ पे फायदा होगा। तो ये चीज पूरी यहाँ पे है, नेशन के अंदर जो फैक्टर स्केर्स है tariff लगने के बाद हम देख रहे हैं उसके रिटर्न जो है वो बढ़ गए हैं इस वाले केस में। अब हम बोलते हैं जो Stolper Samuelson Theorem है ये हमेशा अप्लाई होता है स्मॉल कंट्री केस में, पर जो लार्ज कंट्री केस है उस पर हमेशा तो नहीं अप्लाई होगा, ऐसा बोलना गलत होगा कि हमेशा अप्लाई होता है, पर अक्सर अप्लाई लार्ज कंट्री केस में भी ये थ्योरम होती है।
अब हम देख रहे हैं कि लार्ज कंट्री केस में क्या होगा। जब tariff लगाया जाएगा तो लार्ज कंट्री केस में ट्रेड किस तरह से अफेक्ट होगा। तो हम दो बातें जानते हैं कि अगर जब भी tariff लगाया जाता है तो tariff लगाने के केस में एक चीज़ क्या होगी, वॉल्यूम ऑफ ट्रेड जो है वो रिड्यूस हो जाएगा। पहली चीज़ ये, जब वॉल्यूम ऑफ ट्रेड रिड्यूस होगा तो उससे नेशन का वेलफेयर रिड्यूस होगा। और दूसरी चीज़ ये होगी तो इससे टर्म्स ऑफ ट्रेड इम्प्रूव होता है और टर्म्स ऑफ ट्रेड इम्प्रूव होने से नेशन का वेलफेयर होगा। तो एक्चुअली tariff लगने से नेशन को नेशन का वेलफेयर इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा, वो इन दोनों चीज़ों पे डिपेंड करेगा, इन दोनों चीज़ों के नेट रिजल्ट पे डिपेंड करेगा कि टर्म्स ऑफ ट्रेड जो इम्प्रूव हुआ है वो कितना ज़्यादा इम्प्रूव हुआ है और साथ में वॉल्यूम ऑफ ट्रेड जो रिड्यूस हुआ है tariff की वजह से वो कितना ज़्यादा रिड्यूस हुआ है। तो इन दोनों चीज़ों का जो नेट रिजल्ट होगा उस पर डिपेंड करेगा कि नेशन का वेलफेयर एक्चुअली हुआ है नहीं हुआ है क्या। अब हम देख सकते हैं इस डायग्राम में कि जब फ्री ट्रेड हो रहा था in both the nations, nation one and two, उस केस में ये वाला ऑफर कर्व नेशन वन का ऑफर कर्व है और ये ऑफर कर्व नेशन टू का ऑफर कर्व है। तो यहाँ पे इक्विलिब्रियम पोजीशन में दोनों नेशंस थे, जहाँ पे 60x के बदले में 60y जो है एक्सचेंज किया जा रहा था। पर जब ऐसा हुआ, tariff लगाया गया इन द नेशन टू और 100% का tariff लगाया गया, तो उस केस में हम देखेंगे कि हमारा जो ऑफर कर्व है ऑफ नेशन टू वो रोटेट होके यहाँ पे आ गया है, टू डैश बन चुका है। ठीक है, अब यहाँ पे हम देखेंगे वॉल्यूम ऑफ ट्रेड रिड्यूस हो गया है, पहले ज़्यादा था, यहाँ पे था, अभी कम हो गया है। वॉल्यूम ऑफ ट्रेड रिड्यूस हो गया है जिसकी वजह से नेशन का वेलफेयर अफेक्ट होगा नेगेटिवली। और दूसरी चीज़ है कि जो टर्म्स ऑफ ट्रेड है वो इम्प्रूव हो गया है। तो terms of trade, terms of trade पहले हमारा वन था, यानी P X upon P Y is equal to one, अभी P X upon P Y is equal to zero point eight है, बट ये P X upon P Y है। और अगर नेशन टू का हमें टर्म्स ऑफ ट्रेड देखना है तो हम देखेंगे P Y upon P X. तो P Y upon P X nation two के लिए अभी कितना हो जाएगा, 1.25 हो जाएगा। तो वो पहले वाले सिचुएशन से बेटर है, वन से बेटर हो गया है 1.25। तो हुआ क्या, पहले जो नेशन टू था उसको 60x को लेने के लिए 60y देना पड़ रहा था, पर अब इस ई डैश पॉइंट पे क्या हो रहा है, उसको फोर्टी, फोर्टी वाई देना पड़ रहा है 50x को लेने के लिए। तो यहाँ पे terms of trade for nation two has improved, ये हुआ। अब ये जो प्राइस हमको दिख रहा है ये नेशन एज अ होल के लिए भी है और वर्ल्ड प्राइस भी इस तरह से होगा। पर अब ऐसा हुआ जब 50x नेशन के अंदर आया तो इस 50x में से 25x जो है वो उस नेशन की गवर्नमेंट ने अपने पास रख लिया tariff के फॉर्म में।
तो जब ये हुआ तो हम देखेंगे नेशन के अंदर जो प्राइजेस हैं वो वर्ल्ड प्राइस का डबल हो जाएगा। तो वर्ल्ड प्राइस वो 0.8 और नेशन के अंदर जो प्राइस है वो 1.6 देखने में आएगा। तो नेशन में जो प्रोड्यूसर्स हैं, कंज्यूमर्स हैं, उनके लिए जो प्राइस है 1.6 देखने में आएगा। तो बेसिकली नेशन का यहाँ पे हम देख रहे हैं वेलफेयर नहीं हो रहा है, वेलफेयर रिड्यूस हुआ है। तो नेशन टू जो कि लार्ज कंट्री है उसका वेलफेयर tariff बढ़ने पे हम देख सकते हैं रिड्यूस हो रहा है। तो यहाँ पे वर्ल्ड के लिए जो प्राइस था उसका डबल प्राइस कंज्यूमर्स और प्रोड्यूसर्स के लिए है। इतना हमने समझ लिया। और इस वाले चीज़ में, इस वाले स्पेसिफिक केस में हम देखेंगे Stolper Samuelson Theorem जो है वो भी एप्लीकेबल है। पर मान लो अगर कोई ऐसा अनयूजुअल केस हो, अगर ऐसा कोई अनयूजुअल केस हो जहाँ पे P X upon P Y कम हो जाए for individual consumers and producers tariff impose करने के बाद नेशन के अंदर, तो उस टाइम पे हमारा जो Stolper and Samuelson Theorem है वो एप्लीकेबल नहीं होगा। उस केस को हम कहते हैं मेट्जलर पैराडॉक्स। बहुत ही अनयूजुअल है, बट अगर कभी अगर ऐसा हो तो इसको वहाँ पे हम कहते हैं Stolper Samuelson Theorem नहीं एप्लीकेबल होगा। अब हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, ये है Optimum tariff. तो Optimum tariff का क्या मतलब होगा? Optimum tariff का मतलब होगा कि हमने बोला था जब tariff इम्पोज होता है तो इसके दो इफेक्ट्स होते हैं, एक तो टर्म्स ऑफ ट्रेड अफेक्ट होता है और दूसरा हमने देखा था कि वॉल्यूम ऑफ ट्रेड अफेक्ट होता है। तो अगर tariff बढ़ाया जाता है, tariff लगाया जाता है, उस केस में टर्म्स ऑफ ट्रेड जो है नेशन का वो इम्प्रूव होता है, जबकि वॉल्यूम ऑफ ट्रेड जो है वो कम हो जाता है। तो इन दोनों का जो नेट रिजल्ट हो, इन दोनों का अगर नेट रिजल्ट जो है वो नेशन के वेलफेयर को इम्प्रूव करे, ऐसे वाले tariff को हम Optimum tariff कहेंगे जो नेशन के बेनिफिट को इम्प्रूव करे। पर ऐसी पॉसिबिलिटी हो सकती है जहाँ पे अगर एक नेशन Optimum tariff इम्पोज करता है जिससे उसको बेनिफिट हो, तो अगर उसको बेनिफिट होगा तो किसी दूसरे नेशन को नुकसान होगा, उसका जो टर्म्स ऑफ ट्रेड है वो डिटोरिएट होगा, ये सारी सिचुएशन होगी। अगर एक नेशन का टर्म्स ऑफ ट्रेड बेटर हुआ है तो दूसरे का डिटोरिएट हुआ है, तो ये कंडीशन होगा। और दूसरा नेशन भी डिसाइड करता है, रिटेलिएट करता है ताकि उसको फायदा हो, और इस तरह से चीजें चलती चली जाती हैं कि दूसरा नेशन भी फिर ऐसा करता है, वो भी टैक्स इम्पोज कर दे, फिर इस तरह से कंटिन्यू होता चला जाता है। तो ऐसे केस में दोनों नेशंस को ही एट द एंड नुकसान ही होगा। तो जितने बेनिफिट्स वो कमा पा रहे थे ट्रेड के थ्रू वो सारे ही लूज हो जाएँगे, या मोस्ट ऑफ द बेनिफिट्स जो है वो यहाँ पे वो लूज कर जाएँगे, ज़्यादातर बेनिफिट उनका कम हो जाएगा।
अब देखते हैं हम Optimum tariff of Optimum tariff और Retaliation वाला केस क्या होगा। तो हम बोल रहे हैं पहले क्या हुआ, तो फ्री ट्रेड के केस में नेशन टू का ऑफर कर्व ये है, नेशन वन का ऑफर कर्व ये वाला है, ठीक है। ई पॉइंट पे इक्विलिब्रियम है और यहाँ पे रिलेटिव प्राइस इज वन। फिर नेशन टू ने सोचा कि वो tariff लगा दे, Optimum tariff इम्पोज करे, तो उसने क्या करा, उसने अपना tariff बढ़ा दिया। यहाँ पे tariff लगाने के बाद वॉल्यूम ऑफ ट्रेड उसका रिड्यूस हो गया और उसका जो टर्म्स ऑफ ट्रेड है वो इम्प्रूव हो जाएगा, ठीक है। तो ये P X upon P Y है, ये भी P X upon P Y है, पर जब इसको कन्वर्ट करेंगे into P Y upon P X तो ये वन से ऊपर चला जाएगा। तो नेशन टू का टर्म्स ऑफ ट्रेड इंप्रूव हो गया है और उसको ज़्यादा बेनिफिट देखने में आएगा। अब नेशन वन रियलाइज करता है कि नेशन टू क्या कर रहा है और वो भी ऐसा ही करे, वो भी टैक्स इम्पोज कर दे। उस केस में यहाँ पे वो आ जाएगा और एट द एंड अगर हम देखें तो इस पॉइंट पे इक्विलिब्रियम हो जाएगा फिर। तो ये तो दोनों नेशन के लिए ही बहुत बुरा रहेगा, वॉल्यूम ऑफ ट्रेड भी बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा यहाँ पे, तो दोनों नेशंस का ही नुकसान होगा। हो सकता है नेशन टू फिर रिटेलिएट करे और फिर वो अपने tariff और इम्पोज करे और ये और रिड्यूस हो जाए, तो चीज़ें और ख़राब भी हो सकती हैं। ऑलरेडी बहुत ख़राब है इस पॉइंट पे, ये और भी ज़्यादा बेकार हो सकती हैं। दैट्स इट। तो ये चैप्टर हमारा इतना ही है।